आज है 26 अक्टूबर 2022 और 26 अक्टूबर 2022 से करंट अफेयर्स के जितने भी इंपॉर्टेंट question बन सकते हैं, सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 24 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र दिवस यानी कि यूनाइटेड नेशन डे मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। एक्चुअल में यूनाइटेड नेशन की स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1945 को, इसीलिए हर साल 24 अक्टूबर को यूनाइटेड नेशन डे मनाया जाता है। अच्छा, यूनाइटेड नेशन का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यूयॉर्क में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे सेक्रेटरी जनरल कौन है? एंटोनियो गुटेरस। अब मैं आपको अक्टूबर के अब तक के सारे इंपोर्टेंट डे रिवाइज कराता हूँ। एक अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस, राष्ट्रीय स्वैच्छिक रक्तदान दिवस, विश्व शाकाहारी दिवस और अंतर्राष्ट्रीय कॉफी दिवस मनाया गया। इतने इंपोर्टेंट डे एक अक्टूबर को मनाए गए। दो अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस और स्वच्छ भारत दिवस मनाया गया। तीन अक्टूबर को विश्व पर्यावास दिवस मनाया गया। चार अक्टूबर को विश्व पशु दिवस मनाया गया। पाँच अक्टूबर को विश्व शिक्षक दिवस मनाया गया। सात अक्टूबर को विश्व कपास दिवस और विश्व मुस्कान दिवस मनाया गया। आठ अक्टूबर को विश्व प्रवासी पक्षी दिवस और भारतीय वायुसेना दिवस मनाया गया। नौ अक्टूबर को विश्व डाक दिवस मनाया गया। दस अक्टूबर को विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस मनाया गया। ग्यारह अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया गया। ये इंपॉर्टेंट है, अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस ये ग्यारह अक्टूबर को मनाया जाता है। बारह अक्टूबर को विश्व गठिया दिवस मनाया गया। तेरह अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय आपदा न्यूनीकरण दिवस मनाया गया। चौदह अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय ई कचरा दिवस मनाया गया, ये भी इम्पोर्टेंट है। पंद्रह अक्टूबर को विश्व छात्र दिवस और ग्रामीण महिला अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। सोलह अक्टूबर को विश्व खाद्य दिवस मनाया गया। सत्रह अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस मनाया गया। बीस अक्टूबर को विश्व सांख्यिकी दिवस और राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया गया। इक्कीस अक्टूबर को राष्ट्रीय पुलिस स्मृति दिवस मनाया गया। बाईस अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय हकलाहट जागरूकता दिवस मनाया गया। तेईस अक्टूबर को तेल दिवस और आयुर्वेद दिवस मनाया गया। और अब चौबीस अक्टूबर को विश्व पोलियो दिवस और यूनाइटेड नेशन डे मनाया गया है। तो ये अब तक के अक्टूबर के इम्पोर्टेंट डे हैं, ये आपको याद रखने हैं। ध्यान रखना, इम्पोर्टेंट डे आपको तभी याद रहेंगे जब कोई भी इम्पोर्टेंट डे आए, उस मंथ के सारे इम्पोर्टेंट डे आप बिल्कुल सीक्वेंस में रिवाइज करो।
तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एफ ए टी एफ ने किस देश को उच्च जोखिम वाले देशों की सूची में शामिल किया है? तो अभी एफ ए टी एफ ने म्यांमार को उच्च जोखिम वाले देशों की सूची में शामिल किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब उच्च जोखिम वाले देशों की सूची, इसे ब्लैक लिस्ट कहा जाता है, इसमें अभी म्यांमार को शामिल किया है। एक्चुअल में टेरर फंडिंग को रोकने और मनी लॉन्ड्रिंग के रोकने के लिए म्यांमार के पास कोई ठोस प्लानिंग नहीं है, इसलिए एफ ए टी एफ ने म्यांमार को इस उच्च जोखिम वाले देशों की सूची में शामिल किया है। अभी एफ ए टी एफ ने चार साल बाद अपनी ग्रे लिस्ट से पाकिस्तान को बाहर किया था। अच्छा, एफ ए टी एफ यानी कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, इसकी स्थापना कब हुई? 1989 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? पेरिस में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? टे राजा कुमार। कौन है? टे राजा कुमार। अब म्यांमार को शामिल किया है तो ये है म्यांमार। म्यांमार की कैपिटल क्या है? नेपिडो। म्यांमार की करेंसी क्या है? बर्मिस क्याट। और म्यांमार के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? मिन मांग हेंग। कौन है? मिन आंग हेंग। हाल ही में दसवीं राष्ट्रीय पेनकेक सिलाट चैंपियनशिप का उद्घाटन कहाँ हुआ है? तो अभी श्रीनगर में शेर ए कश्मीर इंडोर स्पोर्ट्स स्टेडियम में दसवीं राष्ट्रीय पैनकेक सिलाट चैंपियनशिप का उद्घाटन हुआ। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है। अच्छा, लगभग तीन दशक के बाद श्रीनगर में पहला मल्टीप्लेक्स खोला है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा देश चीन को पछाड़कर भारत का तीसरा सबसे बड़ा निर्यात बाजार बना है? तो अभी नीदरलैंड चीन को पीछे छोड़कर भारत का तीसरा सबसे बड़ा निर्यात बाजार बना। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब नीदरलैंड बना तो ये है मैप में नीदरलैंड। नीदरलैंड की कैपिटल क्या है? एम्स्टर्डम। नीदरलैंड की करेंसी क्या है? यूरो। और नीदरलैंड के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? Mark Rutte. कौन है? Mark Rutte. Next question है, हाल ही में S J V N L ने किस राज्य में 75 मेगावाट की सौर ऊर्जा परियोजनाओं को चालू करने की घोषणा की है? तो S J B N L ने अभी उत्तर प्रदेश में 75 मेगावाट की सौर ऊर्जा परियोजनाओं को चालू करने की घोषणा की। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब पहले तो S J B N L, इसकी फुल फॉर्म क्या है? सतलुज जल विद्युत निगम। इसकी स्थापना कब हुई? 1988 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? शिमला में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे एमडी एंड चेयरमैन कौन है? नंदलाल शर्मा। कौन है? नंदलाल शर्मा।
अब उत्तर प्रदेश, तो ये है मैप में उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या है? लखनऊ। और लखनऊ किस नदी के किनारे स्थित है? गोमती नदी के किनारे स्थित है। अभी लखनऊ में एस सी आर डेवलप किया जाएगा। जैसे दिल्ली में नेशनल कैपिटल रीजन है, उसी तरह लखनऊ में बनेगा स्टेट कैपिटल रीजन। उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ और उत्तर प्रदेश की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। अच्छा, उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु है बारहसिंगा, राजकीय पक्षी है सारस या क्रौच, राजकीय पुष्प है पलाश और राजकीय वृक्ष है अशोक का वृक्ष। अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने पहली बार महिला पीएसी बटालियन के गठन की घोषणा की। उत्तर प्रदेश सरकार ने सोलर रूफटॉप प्रोजेक्ट शुरू करने का निर्णय लिया है। उत्तर प्रदेश को आयुष्मान उत्कृष्ट पुरस्कार 2022 मिला और उत्तर प्रदेश सरकार मातृभूमि योजना पोर्टल लॉन्च करेगी। अच्छा, उत्तर प्रदेश में दुधवा नेशनल पार्क है, कतरनिया घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और पीलीभीत टाइगर रिजर्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने from dependence to self reliance पुस्तक लिखी है? तो ये पुस्तक लिखी है डॉक्टर बिमल जालान ने। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अर्थशास्त्री हैं डॉक्टर बिमल जालान, इन्होंने from dependence to self reliance नामक पुस्तक लिखी। अच्छा, अभी शशि थरूर ने एक नई किताब अंबेडकर अ लाइफ लिखी थी। सोजर्ड मारिन ने एक नई किताब बिल पावर लिखी। Indian banking in retrospects 75 year of independence नामक पुस्तक आशुतोष राराविकर ने लिखी थी। अच्छा, lion of skies Hardit Singh Malik the royal air force and first world war, ये पुस्तक लिखी थी स्टीफन वार्कर ने। तो ये अभी रिसेंट की इंपॉर्टेंट बुक है, ये आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अंडर 23 कुश्ती चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो अभी अमन सहरावत अंडर 23 कुश्ती चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय बने। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं मात्र 16 वर्षीय अमन सहरावत। अच्छा, ये अंडर 23 कुश्ती चैंपियनशिप ये कहाँ पे हो रही है? तो ये हो रही है स्पेन के पोंटेवेद्रा में। कहाँ पे? स्पेन के पोंटेवेद्रा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा देश शतरंज खेलने वाले शीर्ष 12 देशों में शामिल हुआ है? तो अभी अपना देश भारत चीन, अमेरिका और नीदरलैंड के साथ शतरंज खेलने वाले टॉप 12 कंट्रीज में शामिल हुआ। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने भारत का तीसरा पेरिस 2024 ओलंपिक कोटा जीता है? तो ये स्वप्निल कुसाले ने जीता। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। स्वप्निल कुसाले ये एक निशानेबाज हैं। हाल ही में महिलाओं की 25 मीटर पिस्टल टीम स्पर्धा में भारत ने कौन सा पदक जीता है? तो अभी महिलाओं की 25 मीटर पिस्टल टीम स्पर्धा ने भारत ने रजत पदक जीता और पुरुषों की 50 मीटर राइफल थ्री पोजीशन स्पर्धा में कांस्य पदक जीता है। दोनों आपको याद रखने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जलवायु परिवर्तन पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो अभी जलवायु परिवर्तन पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन जम्मू कश्मीर में आयोजित किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, जम्मू कश्मीर, तो जम्मू कश्मीर के प्रेजेंट टाइम पे लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? मनोज सिन्हा। अभी गृह मंत्री अमित शाह ने जम्मू कश्मीर में पहाड़ियों को एसटी का दर्जा देने की घोषणा की। जम्मू कश्मीर में श्रीनगर में लगभग तीन दशक के बाद पहला मल्टीप्लेक्स खुला है। जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल ने 120 फीट लंबा राष्ट्रीय ध्वज अभी राष्ट्र को समर्पित किया। अच्छा, जम्मू कश्मीर में दच्ची ग्राम नेशनल पार्क है, किश्तवाड़ नेशनल पार्क है, जम्मू कश्मीर में डल झील है और बुलर झील है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंगाल की खाड़ी में आए चक्रवाती तूफान सित्रांग को किस देश ने नाम दिया है? तो ये जो नाम दिया गया है सित्रांग, ये नाम दिया है थाईलैंड ने। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब थाईलैंड, तो ये है मैप में थाईलैंड। थाईलैंड की कैपिटल क्या है? बैंकॉक। थाईलैंड की करेंसी क्या है? थाई बहत। और थाईलैंड के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? Prayut Chan o cha. Next question है, हाल ही में जैक्सन ग्रीन किस राज्य में हरित परियोजनाओं के लिए बाईस हजार चार सौ करोड़ रुपए का निवेश करेगी? तो जैक्सन ग्रीन ये एक कंपनी है, ये अभी राजस्थान में हरित परियोजनाओं के लिए बाईस हजार चार सौ करोड़ रुपए का निवेश करेगी। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब राजस्थान, तो ये है मैप में राजस्थान। राजस्थान की कैपिटल क्या है? जयपुर। राजस्थान के चीफ मिनिस्टर कौन है? अशोक गहलोत। और राजस्थान की गवर्नर कौन है? कलराज मिश्र। अभी पांचवा दक्षिण एशियाई भूविज्ञान सम्मेलन जयपुर में हुआ। जस्टिस पंकज मित्तल राजस्थान हाईकोर्ट के चालीसवें मुख्य न्यायाधीश बने। अडानी ग्रीन्स ने दुनिया का सबसे बड़ा पवन सौर ऊर्जा संयंत्र राजस्थान में शुरू किया। राजस्थान में 512 नई इंदिरा रसोइयों का शुभारंभ किया गया। अच्छा, राजस्थान में सरिस्का नेशनल पार्क है, रणथंभौर नेशनल पार्क है, केवलादेव घाना पक्षी विहार है और मुकुंदरा हिल टाइगर रिजर्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 2022 United States Formula One Grand Prix किसने जीता है? तो ये जीता है मैक्स वर्स्टप्पन ने। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। रेड बुल कंपनी के ड्राइवर है मैक्स वर्स्टप्पन। इन्होंने 2022 United States Formula One Grand Prix जीता। अच्छा, अभी जापानी फार्मूला वन ग्रैंड प्रिक्स ये भी मैक्स वर्स्टप्पन ने जीता। Singapore Formula One Grand Prix ये सर्जियो पेरेज ने जीता। 2022, 2022 Dutch Formula One Grand Prix ये भी मैक्स वर्स्टप्पन ने जीता। सेबेस्टियन वेटल ने फार्मूला वन से संन्यास की घोषणा की। 2022 फ्रेंच ग्रैंड प्रिक्स का खिताब ये भी मैक्स वर्स्टप्पन ने जीता। British Formula One Grand Prix ये कार्लोस सैंज ने जीता। Formula One 2022 Monaco Grand Prix ये सर्जियो पेरेज ने जीता। और Formula One Emilia Romagna Grand Prix ये भी मैक्स वर्स्टप्पन ने जीता है। तो फार्मूला वन से रिलेटेड इतने क्वेश्चन अभी आपको याद रखने हैं। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर, हाल ही में किस देश में राष्ट्रपति की शक्तियों को कम करने वाला संवैधानिक संशोधन पारित किया गया? तो अभी श्रीलंका में राष्ट्रपति की शक्तियों को कम करने वाला संवैधानिक संशोधन पारित किया गया। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूँगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे अधिक रन बनाने वाले भारतीय खिलाड़ी कौन बने हैं? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप है उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा करंट अफेयर्स का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में करंट अफेयर्स की वीडियो मिलती रहे। Thanks for watching.